इस वीडियो के स्टार्ट शुरू शुरू होने से पहले, सारी चीज़ें बताने से पहले मैं आपको क्लियर कर दूं, ये कोर्स फ्री ऑफ कॉस्ट रहेगा। पहली चीज़, ये कोर्स मैं लिखूंगा इंग्लिश में, बोलूंगा हिंदी में, तो ये बाइलिंगुअल रहेगा। अगर आजकल एक वर्ड यूज होता है इंग्लिश, तो उसमें लिखते इंग्लिश में है, बोलते हिंदी में है, तो इंग्लिश में रहेगा पूरा कंटेंट, फ्री ऑफ कॉस्ट रहेगा। फ्री ऑफ कॉस्ट वीडियोस रहेंगी इसी चैनल पर, तो इसी चैनल इस चैनल को Himanshu coaching classes YouTube channel को सब्सक्राइब करना बेहद इंपॉर्टेंट रहेगा, ठीक है। इसकी video Himanshu coaching classes Facebook पर भी मिलेगी आपको, Himanshu Parashar वन इंस्टाग्राम पर भी मिलेगी आपको, पर Himanshu Coaching Classes पर आपको इसका पूरा वीडियो मिल जाएगा, ठीक है। और ये वीडियो फ्री ऑफ कॉस्ट रहेगा, मैं पीडीएफ की बात नहीं कर रहा। बाकी इसमें जितनी भी कैटेगरीज के मैंने नाम लिए हैं उन सभी के लिए वीडियो काफी ज्यादा फायदेमंद रहेगा। और जाते जाते एक बात क्लियर कर जाऊं कि इसका वीडियो, जो वीडियो होगा, और आप एक प्लेलिस्ट का नाम मेरे को सजेस्ट करिएगा, और प्लेलिस्ट का नाम सजेस्ट करिएगा जरूर से, इस प्लेलिस्ट को मैं क्या नाम दूं, ठीक है। <laughs> और एक चीज और बता दूं मैं जाते जाते, फिर वीडियो स्टार्ट हो रही है आपकी, कि इसका वीडियो एवरी संडे आया करेगा। जी हाँ, हर संडे इसका वीडियो आया करेगा। लेक्चर का वीडियो हो सकता है वीडियो एक आ जाए, दो आ जाए, तीन आ जाए, दस भी आ सकते हैं एक साथ, ठीक है। तो एवरी संडे आप वेट करिएगा, ठीक है। आपको मॉर्निंग में ही बारह बजे तक ये वीडियो मिल जाया करेगा। मैं एग्जैक्ट समय नहीं बता रहा क्योंकि बहुत बार ऐसा होता है कि मेरे पास नेट नहीं होता, लाइट चली जाती है तो वाईफाई भी बंद हो जाता है, तो बहुत सारी चीज़ें हो जाती हैं, है ना। तो बारह बजे तक, दोपहर में बारह बजे से पहले पहले ही आपको वीडियो मिल जाया करेगा every Sunday. Okay, thank you so much. Video को लाइक शेयर सब्सक्राइब करके जाइएगा, एक प्यारा सा कमेंट मेरे लिए करके जाइएगा। हे हाय दोस्तों, नमस्कार, मैं Himanshu Parashar. दोस्तों मैं एक छोटा सा कोर्स लॉन्च कर रहा हूं। आज के इस वीडियो में बेसिकली मैं इंट्रोडक्शन दूंगा और आपको बताऊंगा कि ये जो कोर्स रहेगा ये किन किन बच्चों के लिए रहेगा, ये फ्री रहेगा कि नहीं रहेगा, कौन कौन आने वाले समय में ये वीडियोस देख सकता है। तो स्टार्ट कर देते हैं, ठीक है। आ, सबसे पहले आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बाकी डिस्क्रिप्शन में जितनी भी चीज़ें मैंने दे रखी हैं उन सब पे फॉलो कर लीजिए क्योंकि ये आपके फायदे की बात है, ठीक है। अब सुनिए, देखिए, जो भी बच्चे Financial Accounting सब्जेक्ट है उनका, फिर वो बीकॉम में हो, एमकॉम में हो, बीबीए में हो, कहीं भी हो, यदि Financial Accounting उनका सब्जेक्ट है तो वो बच्चे फर्स्ट प्रायोरिटी पे इसको फॉलो कर सकते हैं, मेरी पूरी सीरीज पूरी सीरीज को, क्योंकि मैं पूरा कवर करूंगा, ठीक है। ये पहली चीज थी। दूसरी चीज, आप बीकॉम में हैं, आप कॉमर्स से रिलेटेड हैं, आप एमकॉम में हैं, आप बीबीए में हैं, यदि आप कॉमर्स से रिलेटेड हैं, accountancy आपका कहीं ना कहीं आप पढ़ते हैं, तो आप ये वीडियो देख सकेंगे। जी हाँ, आप क्लास इलेवेंथ कॉमर्स में हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये सेकंड प्रायोरिटी पे रहेंगे ये बच्चे। ट्वेल्थ कॉमर्स, ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है, ये बच्चे भी देख सकते हैं इस वीडियोस को। इंटरव्यू कॉमर्स क्वेश्चंस, ये थर्ड प्रायोरिटी पे रहेंगे क्योंकि यहाँ से कॉमर्स में जैसे हम प्राइवेट कंपनी में एज अ कॉमर्स सब्जेक्ट लेकर हमने बीकॉम किया हुआ है, बीकॉम ग्रेजुएट का इंटरव्यू होता है तो ये क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। आप बैंक का इंटरव्यू देने जाएंगे, एसएससी का इंटरव्यू देने जाएंगे, यदि आपकी फील्ड कॉमर्स है तो ये क्वेश्चंस आपसे पुटअप होंगे, तो आपके लिए भी सिलेबस, ये पूरी सीरीज काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगी, ठीक है। इंटरव्यू कॉमर्स क्वेश्चंस जो इंटरव्यूअर जो इंटरव्यू देने जाने वाले हैं उनके लिए भी। सिक्स्थ चीज़ ये रहेगी कि जो कॉमर्स से रिलेटेड है, जिसका संबंध है कॉमर्स से, जैसे मैंने कॉमर्स ले रखा है सब्जेक्ट तो मेरा रिलेशन कॉमर्स कॉमर्स से है, ऐसे ही आपका यदि आपका सब्जेक्ट कॉमर्स है तो आप इस सीरीज को फॉलो कर सकते हैं। सेवेंथ चीज़ है, आ, कोई रिपोर्टर है, कोई न्यूज़ रिपोर्टर है जो बैंकिंग फाइनेंस इकोनॉमी की न्यूज़ देता है। बहुत बार ऐसा होता है कि उनको टर्मिनोलॉजीज नहीं पता होती हैं, सही जानकारी नहीं रहती है, तो वो लोग भी आ, इस वीडियो को आ, देख सकते हैं, ठीक है। एट चीज़ है, जो बैंक में काम कर रहे हैं, बहुत सारे ऐसे बैंक एम्प्लॉय होते हैं जो अभी रिसेंटली रिक्रूट हुए होते हैं और बहुत बार उनको प्रॉब्लम आती है कुछ टर्मिनोलॉजीज़ में, क्योंकि मोस्टली जो आज के समय में बैंक में जो काम कर रहे हैं वो कॉमर्स से रिलेटेड कम रहते हैं, रहते हैं पर कम रहते हैं, मैंने देखा है इंजीनियर्स ज़्यादा रहते हैं, तो उनको इतनी इन्फॉर्मेशन नहीं रहती, तो वो लोग भी ये सीरीज़ फॉलो कर सकते हैं। मैं बात करूं जो जैब की, J A I I B, C A I I B के एग्ज़ाम देने का सोच रहे हैं, ये एग्ज़ाम बेसिकली मैं आपको बता दूं, ये आ, वो एग्ज़ाम्स होते हैं जो बैंक एम्प्लॉयज़ देते हैं, फिर वो प्राइवेट बैंक का हो, सरकारी बैंक का हो, कोऑपरेटिव बैंक का हो, रूरल बैंक का हो, कोई भी हो, वो एग्ज़ाम देते हैं अपने इंक्रीमेंट के लिए, ठीक है। तो उनको आगे भी फ़ायदा करता है वो प्रमोशंस में और कई सारी चीज़ों में, ठीक है। तो वो स्टूडेंट्स भी, आ, वो स्टूडेंट्स या एम्प्लॉय कहूँ मैं, तो वो लोग भी J I I B, C I I B prepare करने वाले, वो भी इस सीरीज़ को फॉलो कर सकते हैं, क्योंकि मैं सीरीज़ का इंपॉर्टेंस बता रहा हूँ कि इस सीरीज़ कितनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है जो मैं आपके सामने लाने वाला हूँ। और मैं आपको एक चीज़ और बता दूं कि ये फ्री ऑफ कॉस्ट रहेगा पूरा का पूरा कोर्स, पूरा का पूरा। मैं पीडीएफ की बात नहीं कर रहा, मैं अभी सिर्फ वीडियो कंटेंट की बात कर रहा हूँ, जो मैं वीडियोस बना रहा हूँ इसी चैनल पर रहेगा। तो इसलिए आपसे शुरू में ही गुजारिश कर दी थी कि इस चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, और मैं कोई भी बात जो भी मैं बोल रहा हूँ उसको बड़े ही ध्यान से सुनिएगा, क्योंकि मैं रिपीट नहीं करता और जो भी बोलता हूँ एकदम फिल्टर करके ही बोलता हूँ पूरी तरीके से, है ना। तो वो छान के ही मिल रहा है आपको, तो आप उसको ग्रहण कर लीजिए डायरेक्ट। सीए फाउंडेशन, मान के चलिए कोई सीएस फाउंडेशन या सीए फाउंडेशन कर रहा है, तो वहां पर भी ये कोर्स काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा। कोई सीयूईटी का एग्जाम देने जा रहा है, accountancy से रिलेटेड है, तो वहां पर भी ये कोर्स काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा, ठीक है। यदि कोई टीचर की तैयारी कर रहा है as a commerce teacher, as a account teacher, उसके लिए भी ये कोर्स काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा। कोई प्रोफेसर की तैयारी कर रहा है, नेट का एग्जाम, सेट का एग्जाम देना चाह रहा है, ये प्रोफेसर्स के लिए एग्जाम्स होते हैं, यदि वो, वो ये देना चाह रहा है तो उसके लिए भी ये सीरीज़ काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगी। और लास्ट जो चीज़ है, जो पढ़ना चाहता है कॉमर्स, जो अकाउंटेंसी पढ़ना चाहता है, उसके लिए भी चीज़ काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगी, क्योंकि यहाँ पर मैं बेसिकली बेसिक्स बताऊंगा। बेसिक्स ऑफ अकाउंटिंग हो गया हमारा, बेसिक्स ऑफ accountancy हो गया, बेसिक्स ऑफ बैंकिंग हो गया, फाइनेंस हो गया, इकोनॉमिक्स हो गया। तो यहाँ पे सारी चीज़ों पे बात होगी एकदम स्टार्टिंग पॉइंट से। ओके, तो ये बेसिकली वो कोर्स होगा और ये पूरा कोर्स मैं इसको लास्ट तक लेके जाऊंगा जितनी मेरी क्षमता है उस हिसाब से, ठीक है। तो it's all about the video, it's all about the जो जो बच्चे देख सकते हैं, जो जो स्टूडेंट देख सकते हैं, वो सारी चीज़ें मैंने सामने बोर्ड पर लिख रखी हैं, तो वो सारी चीज़ें मैंने आपको बताई। और डेफिनेटली उन सभी को ये जितनों का मैंने नाम लिया है उतने ये लोग देख सकते हैं, तो आप उतने लोगों में शेयर भी करिएगा, डिफरेंट डिफरेंट कैटेगरीज के लोगों को जितना का मैंने नाम लिया है यहाँ पर। और आप सभी फॉलो करिए इस चीज़ सीरीज़ को। और बस यही बोलना चाहूँगा, बाकी वीडियोस में मिलेंगे हम। और ये पूरा सीरीज़ फ्री ऑफ कॉस्ट रहेगा। एक सजेशन छोटा सा मैं चाहूँगा आप सभी से, मैं इसकी प्लेलिस्ट बनाऊंगा। प्लेलिस्ट समझते हैं आप, एक पूरी ऐसी जगह जहां पर सारी वीडियोस आ जाएंगी लाइन बाय लाइन। तो उस प्लेलिस्ट का नाम क्या रखूं, मैंने सोचा है BASIC TO HIGH मैं उसका नाम रखूं, BASIC TO HIGH. अब BASIC TO HIGH क्या, BASIC TO HIGH accounts रख दूं या नाम, या आपके दिमाग में कुछ और नाम हो तो आप मेरे को बताइएगा। बाकी BASIC TO HIGH मैं क्या रखूं नाम, मैं सोच रहा हूं। मैंने BASIC TO HIGH तो सोच रखा है, पर आप बताइएगा मेरे को, आप गाइड करिएगा तो मैं उस प्लेलिस्ट का नाम रख दूंगा। एक ऐसी प्लेलिस्ट का नाम बताइएगा जो आदमी इजीली सर्च कर पाए और उसको मिल जाए, क्योंकि ये कोर्स काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा। जैसे कि मैंने आपको बताया कि सारी चीज़ें जो भी मैं बोल रहा हूँ फिल्टर करके आपको मिल रही है, आपको डायरेक्ट पीना है, जैसे आप जूस पीते हैं उसी तरीके से। Thank you so much दोस्तों। लाइक शेयर सब्सक्राइब ये आपकी जिम्मेदारी बनती है, कमेंट करना आपकी जिम्मेदारी बनती है। अब आप कितने अच्छे से अपनी जिम्मेदारी निभाते हैं ये देखने लायक है। Thank you so much.